जैसा कि आपको पता है कि पिछले कुछ वीडियो से जो है हम इंडक्शन और सिंक्रोनस मशीन को कवर कर रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट कंसेप्ट को जो है डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के माध्यम से जो है आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। और आज के छोटे से वीडियो में जो है और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो इंटरव्यू में जो है आपसे पूछ ली जाती है कि rotor में जो है conductor स्लॉट्स को जो है तिरछा क्यों दिया जाता है जिसके अंदर हम conductor डाल रहे होते हैं। अब इस वीडियो के माध्यम से कई सारे इलेक्ट्रिकल कंसेप्ट के बारे में हम बात करेंगे जहां पे cogging और crawling को भी समझेंगे जो आपको induction motor के अंदर देखने मिलता है। और हो सकता है आपने इससे रिलेटेड वीडियोस देखा होगा, पर इस वीडियो को देखने के बाद आपके कंसेप्ट में बहुत ज़्यादा क्लैरिटी आने वाला है और कुछ मिसकंसेप्शन भी है उसको भी हम क्लियर करेंगे और हमेशा की तरह जो है आपको कुछ नई इन्फॉर्मेशन जो है ज़रूर प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो इस वीडियो को देखते रहिए, आपको कुछ नया तो क्या बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। तो ऐसा सिर्फ आपको three phase squirrel cage induction motor में ही नहीं, स्लिप रिंग टाइप या वुंड टाइप rotor को भी अगर आप देखेंगे तो वहाँ भी जो rotor स्लॉट्स होता है वो तिरछा होता है, उसके अंदर जो है वाइंडिंग की जाती है। और अगर हम सिंगल फेज induction motor की बात करें, जो सीलिंग फैन आप अपने घरों में यूज़ कर रहे होते हैं, तो उसके अंदर भी स्क्वायरल केज rotor होता है, तो उसका भी जो rotor स्लॉट्स होता है वो तिरछा होता है, skewed होता है। स्टेटर के पैरेलली यानी कि सीधा सीधा जो है हम कभी नहीं बनाते हैं। अब इसके पीछे कई सारे कारण है और सब एक दूसरे से रिलेटेड है, उसको कंसेप्चुअली हम चीज़ों को समझेंगे। तो आपको ये जान के हैरानी होगा कि अगर आप स्लॉट्स को सीधा रखते हैं, conductor जो है आपका पैरेलली आपका stator conductor के साथ अलाइन करता है, तो उस वक्त कई केस में जो है आपका मोटर जो है स्टार्ट ही नहीं हो पाएगा। अब ऐसा नहीं है कि आपने मोटर के ऊपर बहुत ज़्यादा लोड कनेक्ट कर दिया इसलिए स्टार्ट नहीं हो पा रहा है। मोटर को जितने लोड के लिए आपने डिज़ाइन कर रखा था उतना ही लोड आपने दिया है, और इसको चलने के लिए जितना वोल्टेज की ज़रूरत है यानी कि जो रेटेड वोल्टेज है वो भी आप दे रहे हैं, यानी कि रेटेड वोल्टेज देने के बावजूद भी जो है ये मोटर आपका स्टार्ट नहीं हो पा रहा है। अब कोई भी मोटर अगर स्टार्ट नहीं हो पाता है तो उसके पीछे क्या कारण हो सकता है, हमारी बेसिक नॉलेज क्या बोलती है? हो सकता है कि उसको जो स्टार्ट होते वक्त जितना टॉर्क की रिक्वायरमेंट है, जो बल चाहिए उसको स्टार्ट होते वक्त, वो नहीं मिल पा रहा, उतना डेवलप्ड नहीं कर पा रहा है। बट भैया हमने तो कहा है कि मोटर हमने सही सिलेक्ट किया है, जितना लोड है उसके हिसाब से हमने मोटर सिलेक्ट किया, तो फिर ऐसा क्यों प्रॉब्लम आ रहा है? तो अच्छा, ऐसा भी हो सकता है कि मोटर टॉर्क तो डेवलप कर रहा है, पर शायद अपोजिट डायरेक्शन में कोई फोर्स लग रहा होगा, कोई बल लग रहा होगा, कोई टॉर्क लग रहा होगा जो उसको रोकने की कोशिश कर रहा है। तो एग्जैक्टली यही होता है और इस फोर्स को हम रिलक्टेंस फोर्स कहते हैं। और इसी रिलक्टेंस फोर्स के वजह से जो है rotor और स्टेटर के बीच में मैग्नेटिक लॉकिंग हो जाता है, और इसी मैग्नेटिक लॉकिंग की वजह से आपका जो rotor है वो स्टार्ट नहीं हो पाता है, और इसी फिनोमिनन को जो है हम cogging कहते हैं। तो cogging क्या है आपको समझ में आ गया। Cogging एक ऐसा फिनोमेना है जहां पे आप मोटर को फुल वोल्टेज तो दे रहे हैं पर मोटर स्टार्ट नहीं हो पाता इस मैग्नेटिक लॉकिंग की वजह से।
अब समझना हमें यह है कि ये मैग्नेटिक लॉकिंग हो क्यों रहा है और ये रिलक्टेंस फोर्स क्या है। तो अगर आप मोटर का कंस्ट्रक्शन देखेंगे तो आपको rotor और स्टेटर देखने मिलेगा और rotor और स्टेटर दोनों में ही जो है आपको स्लॉट्स देखने मिलता है जिसके अंदर जो है हम वाइंडिंग करते हैं। अब ये जो गड्ढा है इसके अंदर तो हम वाइंडिंग डाल रहे हैं, आपको समझ में आ रहा है, और ये जो बाहर निकला हुआ है इसको हम टिथ बोलते हैं। चूंकि ये स्टेटर है तो स्टेटर टिथ हो गया, और इसी प्रकार से जो है rotor के पास भी टिथ होता है जिसे rotor टिथ बोलते हैं। और ये दोनों ही कोर को जो है मैग्नेटिक मटेरियल से बनाया जाता है। अब मैग्नेटिक मटेरियल क्या है? ये एक ऐसा मटेरियल होता है जिसके अंदर से मैग्नेटिक फील्ड बहुत ही आराम से फ्लो हो सकता है। जिस तरीके से conductor के अंदर से आराम से करंट फ्लो होता है, वहाँ पर रेजिस्टेंस बहुत कम होता है, उसी प्रकार से मैग्नेटिक मटेरियल के अंदर रिलक्टेंस बहुत कम होता है। ये रिलक्टेंस क्या है? रिलक्टेंस वो प्रॉपर्टी होता है जो मैग्नेटिक फील्ड को अपोज कर रहा होता है। तो जितना कम रिलक्टेंस होगा उतना ज़्यादा आराम से मैग्नेटिक फील्ड आपके मटेरियल के अंदर फ्लो हो सकेगा। और जैसा कि मैंने आपको करंट के केस में बताया था कि करंट हमेशा उस जगह से फ्लो होता है, उस पाथ से फ्लो होना चाहता है जहाँ पे उसको कम से कम रेजिस्टेंस मिले, कम से कम रुकावट मिले। उसी प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड भी उस पाथ से फ्लो होना चाहता है, उस जगह से ज़्यादा फ्लो होता है जहाँ पे उसको बहुत कम रिलक्टेंस मिलता है। और अगर आप rotor और स्टेटर का बीच का एयर गैप देखेंगे, खाली स्पेस जो है उसको अगर आप देखेंगे तो वो एक जैसा नहीं होता है, वो यूनिफॉर्म नहीं होता है। कहीं पे आपको ज़्यादा एयर गैप देखने मिलेगा तो कहीं पे आपको कम एयर गैप देखने मिलेगा। जहाँ पे वाइंडिंग किया हुआ होता है वहाँ पे आपको ज़्यादा एयर गैप देखने मिलता है, ज़्यादा खाली स्पेस देखने मिलता है। और जहाँ पे टिथ है, जहाँ पे दांत है, वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कम एयर गैप देखने मिलेगा, कम जो है आपको स्पेस देखने मिलेगा। तो जैसा कि आपको पता है कि इस rotor conductor के अंदर से जब करंट फ्लो होता है तो ये मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है। अब ये जो मैग्नेटिक फील्ड है वो एयर गैप से फ्लो होते हुए आपके स्टेटर के कोर तक जाता है। अब चूंकि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपका एयर गैप कम है तो ज़्यादा जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इस वाले रास्ता से फ्लो होना पसंद करता है, क्योंकि इस वाले रास्ता से उसको कम से कम रुकावट मिलता है, कम से कम उसको रिलक्टेंस मिलता है, क्योंकि एयर गैप कम है। क्योंकि जितना ज़्यादा उसको एयर गैप मिलेगा, जितना ज़्यादा उसको एयर से ट्रैवल करना पड़ेगा मैग्नेटिक फील्ड को, उतना ही ज़्यादा उसको ऑपोजिशन का सामना करना पड़ेगा, उतना ही ज़्यादा रिलक्टेंस उसको मिलेगा। तो जिसकी वजह से होता यूं है कि जो टिथ है वहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी है आपको ज़्यादा देखने मिलता है, और उस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो उसका टिथ है वो मैग्नेटाइज हो जाता है, वो मैग्नेट बन जाता है, नॉर्थ और साउथ पोल का जो है फॉर्मेशन हो जाता है। और आपको पता है कि जो दो अपोजिट पोल जो है एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, तो ये अट्रैक्शन जो है फोर्स यहाँ पे पैदा हो जाता है। तो इसी फोर्स को जो है हम रिलक्टेंस फोर्स कह रहे होते हैं, जो आपकी मोटर को स्टार्ट नहीं होने देता है। तो आपको समझ में आ गया कि इसको रिलक्टेंस फोर्स ही क्यों कहा जाता है और ये एग्जैक्टली होता क्यों है। तो अगर आपने गहराई से समझा होगा तो सारा प्रॉब्लम का जो जड़ है वो आपका नॉन यूनिफॉर्म एयर गैप है।
वो जो एयर गैप है जो नॉन यूनिफॉर्म है, कहीं पे ज़्यादा एयर गैप है, कहीं पे कम एयर गैप है, तो अगर उस चीज़ को अगर आप ठीक कर पाते हैं तो कहीं ना कहीं ये जो cogging वाला जो प्रॉब्लम है उसको आप सॉल्व कर पाएंगे। और जैसा कि आपने देखा कि जो मैग्नेटिक फील्ड भी जो है एयर गैप में वो भी यूनिफॉर्म नहीं है, कहीं पे ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड देखने मिल रहा है, कहीं पे कम देखने मिल रहा है, जो टिथ है वहाँ पे ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी है। तो जो मैग्नेटिक फील्ड है वो भी नॉन यूनिफॉर्म तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हुआ है आपके एयर गैप में। तो इस नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के वजह से भी जो टॉर्क आपको मिलने वाला है वो टॉर्क भी जो है नॉन यूनिफॉर्म होता है, यानी कि उतना स्मूथ टॉर्क आपको नहीं मिलता है। और नॉन यूनिफॉर्म टॉर्क की वजह से होता क्या है कि आपका मोटर जो है वाइब्रेट करता है, बहुत ज़्यादा जो है आवाज़ पैदा करता है, हमिंग साउंड जो है क्रिएट करता है। और आपको बता दें कि इस नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ही जो है आपकी मोटर के अंदर हार्मोनिक्स पैदा होता है। अब यह हार्मोनिक्स के ऊपर ऑलरेडी हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है। इन शॉर्ट जो है ये एक्स्ट्रा करंट और वोल्टेज होता है जो आपके वाइंडिंग में पैदा हो जाता है, जो फ्लो होने लगता है। अब ये करंट का जो एम्पियर होता है वो बहुत कम होता है जनरली, बट इसका जो फ्रीक्वेंसी है वो बहुत ज़्यादा होता है। थर्ड हार्मोनिक का जो फ्रीक्वेंसी है वो तीन गुना ज़्यादा होता है आपके नॉर्मल करंट के कंपैरिजन में। नॉर्मली जो है करंट आपका 50 हर्ट्ज़ में फ्लो हो रहा होता है, बट थर्ड हार्मोनिक में जो है 150 हर्ट्ज़ में जो है अपना करंट का डायरेक्शन वो बदल रहा होता है। वैसे ही फिफ्थ हार्मोनिक्स का अगर हम बात करें तो उसका जो फ्रीक्वेंसी है वो पाँच गुना ज़्यादा होता है आपके नॉर्मल फ्रीक्वेंसी से। वैसे ही सेवेंथ का जो है सात गुना ज़्यादा होता है। और इसी सेवेंथ ऑर्डर हार्मोनिक्स की वजह से ही जो है कई बार आपको मोटर जो है बहुत ही स्लो जो है रोटेट करता हुआ दिख रहा होता है। और इसी फिनोमिनन को जो है हम क्रॉलिंग कहते हैं। तो क्रॉलिंग एग्जैक्टली है क्या आपको समझ में आ गया कि आपका मोटर जो है बहुत ही स्लो स्पीड में रोटेट कर रहा होता है। अगर 1500 आरपीएम का मोटर है तो वो लगभग 210 के आसपास जो है वो रोटेट कर रहा होगा। और इसके पीछे का कारण क्या है? कारण है सेवेंथ ऑर्डर हार्मोनिक्स। और ये हार्मोनिक्स पैदा क्यों हो रहा है? आपके नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के वजह से। और ये नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड क्यों हमें मिल रहा है? ये नॉन यूनिफॉर्म एयर गैप के वजह से। और ये नॉन यूनिफॉर्म एयर गैप क्यों हमें मिल रहा है? इस rotor स्लॉट्स की वजह से। तो जब आप इस rotor स्लॉट्स को तिरछा लगाते हैं तो उससे होता यूं है कि जो एयर गैप है पहले के कंपैरिजन में ज़्यादा यूनिफॉर्म हो जाता है, जिसके वजह से आप cogging को कम कर पाते हैं, क्रॉलिंग को कम कर पाते हैं। अब चूंकि एयर गैप आपका यूनिफॉर्म हो गया है तो जो मैग्नेटिक फील्ड का डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी यूनिफॉर्म हो जाएगा, जिसकी वजह से जो आपको टॉर्क मिलेगा वो भी यूनिफॉर्म मिलेगा, यानी कि वो भी स्मूथ मिलेगा, यानी कि आपका मोटर कम वाइब्रेट करेगा और हमिंग साउंड जो है रिड्यूस हो जाएगा। और इसका एक एक्स्ट्रा जो एडवांटेज आपको मिलता है कि इसका जो टॉर्क आउटपुट है वो भी बढ़ जाता है। वो कैसे होता है कि आपका अगर स्लॉट्स तिरछा है तो उसमें जो आप conductor डालेंगे वो भी तिरछा होगा। पहले के मुकाबले आपको ज़्यादा conductor डालना होगा, यानी कि आपके conductor का जो लेंथ है वो ज़्यादा होगा।
अगर आपका conductor का लेंथ ज़्यादा होगा तो conductor का रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, और अगर रेजिस्टेंस बढ़ता है तो टॉर्क कैसे बढ़ता है, इसका जो एक्सप्लेनेशन है मैंने बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसके पहले वाले वीडियो में दे रखा है, तो आप इस वाले वीडियो को क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो देखा कितना बेहतरीन तरीके से जो हमने सारी चीज़ों को समझ ली है, कुछ भी हमें रटने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें जो है कंसेप्चुअली हमें याद रहने वाली है। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी वीडियो में, till then take care, bye bye.